दनबाद से Simran जी स्वागत है आपका जावे होते हैं, उसका पेट और वेट जरूर बड़ता रहा है。 और यह उसका उसी वक्त लेते तो ज्यादा अच्छा था है लेकिन अब भी ले सकते हैं कि आपके घर में जो किछन में खाने का सोडा होता है, यह दो चुच्ची ले, और दो चुच्ची जीरा लें, दो चुटकी खाने का सोड़ा, दो चुटकी जीरा, और दो चुटकी नमक जैतुन, नमक जैतुन असली लें, दो चुटकी नमक जैतुन, दो चुटकी खाने का सोड़ा, दो चुटकी जीरा, ये आप खाकर और पानी पी लें, नमक जैतुन और खाने का सोड़ा पानी म मिला लें उसे घोल दें एक्दम घुल जाता है और दो चुटकी जीरा खा के ये पानी दिन में दो तीन बार पी लिया करें नमक जैतून वाला तो आपका वजन और पेट कम होना मुम्किन है इसने आपको दो बार कर दे रही है तो ऐसा है कि कि मैं एक्ष्केल खा रहे की तो मेरे को में ने खा चुकी अब बताओ मैं क्या करूं क्या और कोई दवाई लू को ठीज बता दो ठीज़ की वज़े से भी कभी कभी तबीयत का पता नहीं चल पाता कि हमारा दर्द कम हुआ के नहीं इनको फीवर आता है उनकी भी बाड़ी में तकलीफ होती है तो फीवर के बाद देखें कितना रोग बचा वरना आप टी केर ले सकते हैं टी केर दो तीन टाइम रोज़ा करना इस्तिमाल कर सकते हैं गौंद सिया आता है वो इस्तिमाल कर सकते हैं और बस दो तीन बातों का खैर रखना है कि आपको एक तो वैस्टर्ण ट्वालेट कुर्सी वाला शोचाले यूज़ करना है और जहड़ू पोंचे जैसा काम इलाज के दौरार नहीं करना आपको फ सूला साल की बेटी है चौदा साल की चौदा साल की बेटी है परिशानी क्या है उसका वेच्ट सेवंटी फाइव है मैंड़ा चीक अधिक फॉरी तोर पर उससे यह कहें के खुब मेहनत किया करें भाग दोड़ का कोई गेम कहला करें और उससे खुब काम कराया करिए एक तो यह जरूरी है एक्टिव रहे वो और एक्टिव होगी भी वो लेकिन मेहनत के उससे काम कराईए गरम पाने पिलाईए दो तीन बार दिन में और एक आता है नमक जैतून नमक जैतून असली खरी की नमक जैतून पानी में मिलाएं और दो चुटकी खाने वाला सोड़ा जो आपके किचन में होता है वो पानी मिलाएं इस बच्ची को दो बार इसे पिला दिया करें और खुराक थोड़ी कम कर लें थोड़ी डाइटिंग करें तो फाइदा होना मुम्किन है